प्रचंड बहुमत के साथ मजबूत सरकार बनाने वाले प्रुधान मंतुरी नरेंद्र मोदी अब लोगों को अच्छे स्वास्थ और मजबूत दिमाग बनाने की क्लास दे रहे हैं प्यम मोदी ने एक क्लास 21 जून को होने वाले अंतराश्ट्रे योग दिवस को देखते हुए देना शुरू किया है मोदी की योगा क्लास में वो लोगों को व्रिक्षासन और ताडासन जैसे योग करते हुए दिखाई दे रहे हैं इसमें वो मरून रंग के गलीचे पर खड़े दिखाई दे रहे हैं उनके पीछे बड़ी-बड़ी खिड़़कियां दिखाई दे रही हैं जिन में बाहर से एक खुबसूरत हरियाली दिखाई दे रही है जो माहल को और भी ज्यादा तरो ताजा बना रही है इन वीडियोज के साथ पिये मोधी ने लिखा है कि ताड़ासन करने से आपको कई दूसरे आसन करने में काफी आसानी होगी और आपको आसन के फायदे भी जानने का मौका मिलेगा आपको बता दे कि 21 जून को इंतराश्ट्री योग दिवस मनाया जाता है इस मौके पर प्रप्धान मंत्री खुद हजारों लोगों के साथ मिलकर योग करते हैं इस बार भी योग दिवस को मनाय जाने की खास तैयारियां की गई हैं ताड आसन ताड यानि ताड का पेड इस आसन को करते समय आपके शरीर की स्थिति ताड के पेड की तरह उची और मजबूत हो जाती है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले अपने पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रखकर सीधे खड़े हो जाएं अब अपने हाथों को कंधों तक उठाएं हथीलियों को सामने रखकर अपनी उंग्लियों को आपस में पकड़ें और फिर धीरे से कलाईयों को बाहर की तरफ मोड़े, अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी भूजाओं को कंधू की सीद में उठाते हुए सर के उपर ले जाए, इस सवस्था में अपने शरीर को स्थिर करने के बाद अब धीरे धीरे अपनी एडियों को जमीन से उटाएं और पंजो के बल खड़े हो जाएं अब बिना अपना संतुलन खोए बिना पैरों को हिलाए इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहें सामानी रूप से सांस लें और छोड़ें कुछ देर आराम से रहें शुरुआत में संतुलन बनाना थोड़ा कठिन हो सकता है इसके पर अपनी आखें केंद्रित करें इस आसन के नियमित अभ्यास से संतुलन बनाना सरल हो जाएगा ये आसन वीड से जुड़ी तंत्रिकाओं के संकुलन को ठीक करता है शरीर की मुद्राओं यानी पॉस्चर को बहतर बनाता है इससे जांग, घुटने और एडियां मजबू तो ये आसन ना करें, दस से पंद्रा सेकंड तक इस मुद्रा में रहने के बाद, धीरे से अपनी सास छोड़ते हुए, अपनी एडि को वापस जमीन पर रखें, धीरे से उंग्लियों को खोले और अपने हाथों को नीचे लाकर वापस सीधे खड़े हो जाए, इस आसन का नियमित अभ्यास, शारिरिक और मानसिक संतुलन विक्सित करता है, त्रिकोन आसन, इस आसन को ये नाम इसलिए दिया गया है, क्योंकि इसे करते समय हमारा शरीर, यानि हाथ, पैर और रीड की हटी, एक त्रिकोन का आकार ले लेते हैं, तो इस आसन को करने के लिए आप धीरे धीरे अपने हाथों को ऊपर उठाएं, ताकि वो आपके दोनों कंधों की सीध में आ जाएं, सुनिश्चित करें कि हाथ एकदम सीधे और एक स्तर पर हो, ऊपर नीचे या आगे पीछे नहीं, अपने बाएं पैर के पंजे को सीधा रखते हुए, अपने दाहिने पै अबी गहरी सांस ले, और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए, अपने शरीर को दाहिनी ओर कमर से चुकाए, दाहिनी हाथ से अपनी दाहिनी एडी को छूने का प्रयास करें, और अपने बाएं हाथ को ऊपर आसमान की ओर उठा ले, हो सकता है आप में से कुछ अपने को वहीं तक ले जाईए, जहां तक आपका हाथ बिना किसी तनाव के पहुंच सकें, इस धिती में कुछ देर आराम से रहें, सामान्य रूप से सांस लें, और छोड़े, पूरे शरीर में आराम को अनुभव करें, अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए, वापस उपर की और आईए, और अपने दाहिने पैर को सीधे कर लीजिए, अब अपने बाय पैर के पंजे को घुमाएं, और दुबारा यही आसन अपनी बाई तरफ से दोराएं, ये आसन जितना सरल है, उतना ही उप्योगी भी है, ये आपके कमर की मानस्पेशियों को मजबूत बनाता है और आपको चप्टे तल्वों यानी फ्लैट फूट की समस्या से भी बचाता है, जंगाओं, कंधों, छाती तथा रीड की हड़ी को मजबूत और लचीला बनाता है, लेकिन अगर आपको गर्दन या पीठ पर चोट लगी हो, स्लिप डिस्क या साइटिका जैसे प्रण करता है, ताड आसन, ताड यानी ताड का पेड, इस आसन को करते समय, आपके शरीर की स्थिति ताड के पेड की तरह उची और मजबूत हो जाती है, इस आसन को करने के लिए सबसे पहले अपने पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रखकर सीधे खड़े हो अथीलियों को सामने रखकर अपनी उंग्लियों को आपस में पकड़े और फिर धीरे से कलाईयों को बाहर की तरफ मोड़े अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी भूजाओं को कंधू की सीध में उठाते हुए सर के उपर ले जाए इस सवस्था में अपने शरीर को स्थिर करने के बाद अब धीरे धीरे अपनी एड़ियों को जमीन से उपर उठाए और पंजों के बल खड़े हो जाए अब बिना अपना संतुलन खोए बिना पैरों को हिलाए इस स्थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहे सामान्य रूप से सांस ले और छोड़े कुछ देर आराम से रहे शुरुवात में संतुलन बनाना थोड़ा कठिन हो सकता है इसके लिए आप अपने सामने एक बिंदु पर अपनी आखें केंद्रित करें इस आसन के नियमित अभ्यास से संतुलन बनाना सरल हो जाएगा ये आसन रीड से जुड़ी दंत्रिकाओं के संकुलन को ठीक करता है शरीर की मुद्राओं यानी पॉस्चर को बहतर बनाता है इससे जांग, घुटने और एडियां मजबूत होते हैं यदि आप, रिदय रो, सरचक्राना या पैरों में सूची हुई नसों जिसे वैरिकोज वेन कहते हैं से पीड़ी थोंग, तो ये आसन ना करें दस से पंद्रा सिकंड तक इस मुद्रा में रहने के बाद धीरे से अपनी सास छोड़ते हुए, अपनी एडि को वापस जमीन पर रखी, धीरे से उंग्लियों को खोले और अपने हाथों को नीचे लाकर वापस सीधे खड़े हो जाए इस आसन का नियमित अभ्यास, शारिरिक और मानसिक संतुलन विक्सित करता है त्रिकोन आसन, इस आसन को ये नाम इसलिए दिया गया है, क्योंकि इसे करते समय हमारा शरीर, यानी हाथ, पैर और रीड की हटी एक त्रिकोन का आकार ले लेते हैं तो इस आसन को करने के लिए आप सीधे खड़े हो जाए अब अपने पैरों को परस पर आराम दायक दूरी पर रखकर खड़े हो जाए धीरे धीरे अपने हाथों को उपर उठाए, ताकि वो आपके दोनों कंधों की सीध में आ जाए सुनिश्चित करें की हाथ एकदम सीधे और एक स्तर पर हो उपर नीचे या आगे पीछे नहीं अपने बाये पैर के पंजे को सीधा रखते हुए अपने दाहिने पैर के पंजे को 90 डिगरी हुमाए अब एक लंबी गहरी सांस ले और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को दाहिनी ओर कमर से चुकाए दाहिनी हाथ से अपनी दाहिनी एडी को छूने का प्रयास करें और अपने बाये हाथ को ऊपर आसमान की ओर उठा ले हो सकता है आप में से कुछ अपने हाथ को अपनी एडी तक ना पहुचा पा रहे हो तो ऐसे में अपने हाथ को वहीं तक ले जाईए जहां तक आपका हाथ बिना किसी तनाव के पहुँच सके इस्थिती में कुछ देर आराम से रहें, सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े, पूरे शरीर में आराम को अनुभव करें अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए वापस उपर की ओर आईए और अपने ताहिने पैर को सीधे कर लीजी अब अपने बाए पैर के पंजे को घुमाएं और दुबारा यही आसन अपनी बाई तरफ से दोराएं ये आसन जितना सरल है उतना ही उपयोगी भी है ये आपके कमर की मानस्पेशियों को मजबूत बनाता है और आपको चप्टे तल्वों यानी फ्लैट फूट की समस्या से भी बचाता है जंगाओं, कंधो, छाती तथा रीड की हड़ी को मजबूत और लचीला बनाता है लेकिन अगर आपको गर्दन या पीट पर चोट लगी हो, स्लिप डिस्क या साइटिका जैसे पिड़ाएं हैं तो कृपया इस आसन को ना करें जब आप लंबी गहरी सांसे लेते और छोड़ते हैं तो ये आपके मानसिक तनाव और चिंता का भी निवारन करता है